हेलो एवरीवन, मैं mithunsingh स्वागत करता हूँ आप सभी का। आशा करता हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। बैटरी मेरे फ़ोन की डिस्चार्ज हुई है, मेरी नहीं। पूरी सिलेबस आपको इस वीडियो में बताई जाएगी। आशा करता हूँ कि सिलेबस आपको समझ में आए। अगर नहीं आए तो नीचे कमेंट करके आप लोग जो है, जो भी आपका डाउट हो, जो भी कंसर्न हो, you can ask. तो चलिए वन बाय वन पहले सबसे पहले देख लीजिए, कुछ चीज़ों को ध्यान से देख लीजिए। छः बारह दो हज़ार बाईस से फॉर्म आप अप्लाई कर सकते हो। डेट ऑफ सबमिशन जो ऑनलाइन एप्लीकेशन के लिए है वो यहाँ से आप देख सकते हो। और जो लास्ट टाइम रहेगी वो चार जनवरी तक आप अप्लाई कर सकते हो। और फी वगैरह के लिए जो है छः तक आपको टाइम दिया जाएगा और करेक्शन वगैरह के लिए जो है कुछ और टाइम आपको यहाँ पे मिल जाएगा। तो चलिए सिलेबस पे चलते हैं, वीडियो को ज़्यादा लेंदी नहीं रखेंगे, आपका समय बहुत कीमती है। तो चलिए वन बाय वन में ये रहा सिलेबस। टीयर वन और टीयर टू दोनों के सिलेबस को मैं आपके साथ डिस्कस यहाँ पे कर दूंगा। सबसे पहले आप लोगों से क्वेश्चन पूछ लेता हूँ। आप लोग सी एच एस एल वाले एग्जाम देने वाले हो तो नीचे कमेंट करके बताइए x to the power zero degree equal to क्या होता है। नीचे कमेंट करके इसका आंसर दीजिए। दूसरा क्वेश्चन है पानीपत का, पानीपत का प्रथम और द्वितीय युद्ध कब हुआ था, नीचे कमेंट करके इसका जवाब दीजिएगा। तो चलिए टीयर वन यानी कि जो पीटी की परीक्षा होगी, यानी कि प्रथम प्रारंभिक परीक्षा होगी, उसके लिए सिलेबस देखिए इंग्लिश लैंग्वेज से क्वेश्चन पूछा जाएगा जो कि बेसिक नॉलेज रहेगा। उसमें देखिए सिलेबस के अकॉर्डिंग जो है आपसे क्या पूछा जाएगा। नंबर ऑफ क्वेश्चन जो रहेंगे वो पच्चीस रहेंगे और मार्क्स इसमें पचास आएंगे, यानी कि हर क्वेश्चन के लिए आपको टू मार्क्स दिया जाएगा। क्लियर हो गई बातें। अगले पॉइंट की ओर हम लोग बढ़ें तो जनरल इंटेलिजेंस में भी पच्चीस क्वेश्चन पूछे जाएंगे और पचास नंबर दिए जाएंगे, यानी कि जीके से पच्चीस क्वेश्चन पूछे जाएंगे और उसमें भी आप डबल कर दो तो पचास हो जाएंगे। इसी तरह से क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड यानी कि अर्थमेटिक स्किल, मैथमेटिक्स की बात हो रही है यहाँ पे, पच्चीस नंबर यहाँ से भी पूछा जाएगा ट्वेंटी फाइव और डबल कर दो इसे आप, ये भी पचास हो जाएगा। आगे देख लीजिए जनरल अवेयरनेस से भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे पच्चीस और वो हो जाएगा पचास, यानी कि यहाँ से देख लीजिए कुल मिलाकर जो चार सेक्शन है ना, चार सेक्शन में टोटल क्वेश्चन आपके जो मार्क्स हो गए वो कितने हो गए, यहाँ से जोड़ दोगे आप तो टू हंड्रेड हो गए। I mean two hundred marks का जो है क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो साठ मिनट आपको दिए जाएंगे, याद रखिएगा eighty minutes for candidate eligible for scribal, यानी कि जिनको देखने में दिक-, तकलीफ है उनको अस्सी मिनट में ये सॉल्व करना होगा। एक घंटे में, एक घंटे में आपको सौ क्वेश्चन सॉल्व करने हैं, याद रखिएगा। दो सौ क्वेश्चन मत समझ लेना आप, एक घंटे यानी कि साठ मिनट में आपको एक सौ क्वेश्चन सॉल्व करने होंगे। अब बात करते हैं टीयर टू की। तो टीयर टू में जो है सब्जेक्ट जो है सेक्शन वाइज यहाँ पे बटा हुआ है, तो कोई बात नहीं, वन बाय वन चीज़ों को समझते हैं। पहला जो एग्जाम होगा वो मैथमेटिक्स का होगा और रीजनिंग और जनरल इंटेलिजेंस का होगा। तीस तीस क्वेश्चन पूछे जाएंगे और आपको जो मैक्सिमम मार्क्स है हर क्वेश्चन के लिए तीन नंबर मिलेंगे, एक सौ अस्सी नंबर आपको यहाँ पे मिल जाएगा।
और हर सेक्शन के लिए एक एक घंटे मिलेगा, याद रखिएगा इस बात को, हर सेक्शन के लिए एक घंटे। अब देखिए सेक्शन वन में जो है, एक्चुअली सेक्शन टू में जो देखिए क्या क्या पूछा जाएगा। सेक्शन टू को टू पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। सेक्शन टू में देखिए क्या क्या पूछा जाएगा। इंग्लिश लैंग्वेज और कॉम्प्रिहेंशन पूछा जाएगा, जनरल अवेयरनेस पूछा जाएगा। चालीस जो है आपके यहाँ पे क्वेश्चन बनेंगे और बीस, टोटल साठ क्वेश्चन बनेंगे और एक सौ अस्सी नंबर का मार्क्स यहाँ भी दिया जाएगा। एक घंटे का समय मिलेगा, यानी कि यहाँ भी साठ क्वेश्चन, यहाँ भी साठ क्वेश्चन। हर क्वेश्चन के लिए एक क्वेश्चन के लिए एक मिनट आपको हर सेक्शन के लिए मिलेगा और क्वेश्चन का जो मार्किंग होगा वो थ्री मार्क्स का होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, सेक्शन थ्री की बात कर लेते हैं। सेक्शन थ्री में कंप्यूटर नॉलेज मॉड्यूल पूछा जाएगा। इसके लिए कितने स्कोर मिलेंगे आपको? पंद्रह और पंद्रह को तीन से मल्टीप्लाई कर दोगे तो फोर्टी फाइव। आगे बढ़ते हैं सेक्शन थ्री की ओर, जिसमें स्किल टेस्ट, टाइपिंग टेस्ट आपका लिया जाएगा एक ही साथ। तो इसमें स्किल टेस्ट में डीईओ से इससे जो है क्वेश्चन पूछे जाएंगे। पंद्रह मिनट आपको समय दिया जाएगा। और सेक्शन थ्री की अगर बात की जाए ना, तो इसमें आपको typing test L D C J S A के लिए पन दस मिनट का समय दिया जाएगा। तो इस तरह से जो है या ये आपका रहा सिलेबस टू। और अगर डिटेल्स में सिलेबस यहाँ से देखना चाहते हो तो वन बाय आप चीज़ों को देख सकते हो। स्किल टेस्ट में क्या-क्या पूछा जाएगा, क्या-क्या वर्ड्स आपको पूछे जाएंगे, तो यहाँ पे इस तरह की बातें लिखी गई है। और आप लोगों से रिक्वेस्ट है, देखिए average, proportion, square root, in simple interest और कंपाउंड इंटरेस्ट से भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे। नंबर की बात करें तो हॉल नंबर, डेसिमल, फ्रैक्शन, ये सब आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। ज्योमेट्री के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, मेंसुरेशन के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ट्रिगोनोमेट्री के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, स्टैटिक चार्ट से भी क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो इस तरह के जो क्वेश्चन हैं ये जरूर आप लोग कर लें। जनरल अवेयरनेस की बात अगर की जाए तो यहाँ पे इन्वायरमेंट में जो चीज़ें हो रही है उसके बारे में, सोसाइटी में जो भी जीके संबंधित है, इकोनॉमिक्स, सीन, ज्योग्राफी भी पढ़ना होगा आपको, जनरल पॉलिसीज़ भी पढ़नी होगी, हिस्ट्री, कल्चर से भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे। आगे देख लीजिए नंबर सिस्टम में जो टीयर टू की बात हो रही है, whole number, decimal, fraction, relation between numbers, ये क्वेश्चन क्वेश्चन पूछा जाएंगे। फंडामेंटल में आपसे percentage, ratio, proportion, square root, average, interest पूछा जाएगा, लॉस, प्रॉफिट, डिस्काउंट, ये सब पूछा जाएगा। अलजेब्रा पूछा जाएगा, ज्योमेट्री में, अलजेब्रा में बेसिक अलजेब्रा रहेगा, इसके अलावा स्कूलिंग, इसके बाद सिंपल प्रॉब्लम, ग्राफ से भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे। ज्योमेट्री में आपको बहुत सारे देख सकते हो आप, टेंजेंट, एंगल, ये सारे चीज़ यहाँ से पूछे जाएंगे। Mensuration, trigonometry, statistics and probability से भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे, याद रखिएगा इन चीज़ों को। और जो वर्बल और नॉन वर्बल टाइप के रीजनिंग है वो आपसे यहाँ से पूछ लिया जाएगा। सिंबॉलिक हो या फिर डायग्राम हो, फिगर वाले से हो या फिर वेन डायग्राम हो, इससे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। इंग्लिश में vocabulary, grammar, sentence structure, synonyms, antonyms और उनका करेक्ट यूज़ क्या होता है, ये सब क्वेश्चन पूछा जाएगा। आगे देख लीजिए जनरल अवेयरनेस में आपसे क्या-क्या क्वेश्चन पूछा जाएगा जो कि हिस्ट्री से रिलेटेड हो, कल्चर से, ज्योग्राफी से, इकोनॉमिक सीन्स हो, जनरल पॉलिसीज़ हो, उससे क्वेश्चन पूछा जाएगा। कंप्यूटर में देखिए, organisations of a computer, central processing unit CPU से, इनपुट आउटपुट डिवाइस से क्वेश्चन पूछा जाएगा। Computer memory, memory organisation, backup devices, port से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। विंडो एक्सप्लोरर से क्वेश्चन पूछा जाएगा, कीबोर्ड शॉर्टकट से भी क्वेश्चन पूछा जाएगा। सॉफ्टवेयर की अगर बात करें तो M S Word, M S Excel, PowerPoint से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। वर्किंग विथ इंटरनेट, ईमेल से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। Basics of internet and cyber security से क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो इस तरह के क्वेश्चंस आएंगे। और जाते जाते जय हिंद जरूर लिखते हैं। अगर वीडियो आपने अंत तक देख ली है तो जय हिंद लिख दोगे तो मुझे समझ में आ जाएगा वीडियो आपने पूरी देखी है। वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए आपका तहे दिल से बहुत बहुत शुक्रिया। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर दें। धन्यवाद।